हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ झटपट से बन जाने वाले बहुत ही आसान चटपटे और कुरकुरे नाश्ते की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे आप सिर्फ दो कच्चे आलू और पोहे से बनाकर तैयार कर सकते हैं। पहले से आपको इसके लिए कोई भी तैयारी नहीं करनी है। तो चलिए फटाफट से इस मज़ेदार से नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कप पोहा लिया है। मोटा या पतला कोई भी पोहा आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और दो मीडियम साइज़ के हमने कच्चे आलू लिए हैं। आलूओं को हमने छील कर धुल लिया है। अगर आपका आलू बड़ा हो तो आप सिर्फ एक ही आलू का यूज़ कीजिएगा। तो सबसे पहले मिक्सी का जार लेंगे और जो हमने पोहा लिया है उसको हम पीस देंगे। तो चलिए सबसे पहले इसे हम पीस लेते हैं। तो ये देखिए पोहा पिसकर हमारा तैयार है। तो चलिए इसे एक मिक्सिंग बाउल में हम निकाल लेते हैं। तो इस पोहे को बिल्कुल बारीक हमने पीसा है। और अब वापस से मिक्सी का जार लेंगे और जो हमने आलू छील कर रखे हैं उनको छोटे-छोटे पीस में काट कर हम मिक्सी के जार में डालेंगे। तो फ्रेंड्स, इस नाश्ते के लिए ना तो आपको पहले से आलू उबालने हैं, ना ही कोई तैयारी करनी है। जब भी आपका कुछ चटपटा और कुरकुरा खाने का मन करे तो सिर्फ पाँच मिनट में आप इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए आलूओं को हमने छोटे-छोटे पीस में काट लिया है। इसी में एक हरी मिर्च तोड़कर डाल देते हैं और ये आधा इंच अदरक का टुकड़ा है, इसकी भी छोटे-छोटे पीस करके हम इसमें डाल देंगे। और अब इनको हम पीस देंगे। पानी का यूज़ नहीं करेंगे, आलू के ही मॉइस्चर से ये पिस के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए इसको बिल्कुल बारीक हमने पीस दिया है, कोई भी इसमें पीस नहीं होना चाहिए। तो इसको भी जो हमने पोहा पीस कर रखा था उसमें डाल देंगे। अब यहाँ पर एक चम्मच सफ़ेद वाला तिल डालेंगे और एक चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे। इससे नाश्ता देखने में अच्छा लगेगा। और कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। तो धनिया को भी हमने धुलकर बहुत बारीक काटा है। अब इसमें नमक डालेंगे तो नमक आप स्वाद के अनुसार डालिए और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने पोहा ड्राई लिया है, तो आलू में जितना मॉइस्चर है उससे पोहा हमारा फूल जाएगा। तो ये देखिए इसे अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है और अब इसे 10 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। तो हाथों से एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो अभी ये काफ़ी गीला लग रहा है, लेकिन जब पोहा फूल जाएगा तो ये एक सॉफ्ट डो की तरह से हो जाएगा। तो 10 मिनट हो गए हैं, चलिए तो चेक करते हैं। तो ये देखिए पोहे और आलू का डो बनकर तैयार हो गया। और ये देखिए बिल्कुल ये ना तो सख्त है और ना सॉफ्ट ही है। तो अब हाथों पर हल्का सा तेल लगाएंगे और एक बार इसे अच्छे से मसलते हुए इसका डो तैयार कर लेंगे। तो ये हमारा नाश्ते का डो बनकर बिल्कुल तैयार है। तो अब इसकी एक बड़ी सी लोई बना लेते हैं।
और अब इसको हम बेल लेंगे। तो यहाँ पर स्लैब पर ही थोड़ा सा हम तेल लगा देते हैं, जिससे ये जो डो है हमारा चिपकेगा नहीं। आप चाहें तो इसे चकले पर भी छोटी छोटी दो लोई बनाकर बेल सकते हैं, पर एक बार में ही बेलने से ये जल्दी हो जाएगा। तो बेलन पर भी थोड़ा सा हमने तेल लगा लिया है और अब इसको हम बेल लेते हैं। तो जैसे पराठे बेलते हैं, बिल्कुल वैसा ही उतना ही मोटा इसे हम बेलेंगे। तो ये साइड से फट रहा है तो कोई बात नहीं, पोहे का डो है, थोड़ा सा ये फटेगा। तो ये देखिए, इसको हमने बेल लिया है और पराठे जितना पतला ही बेला है। अब इसके साइड के पार्ट को निकालते हुए इसको हम चौकोर शेप में कर लेते हैं और ये साइड के आटे को हम हटा देते हैं। वापस से इसकी हम लोई बनाकर वापस से इसको हम बेल लेंगे। तो ये चौकोर शेप की हमारी बड़ी सी रोटी बनकर तैयार है। अब इसके भी हम चार पार्ट कर लेंगे। तो आज जो नाश्ता हम बना रहे हैं चौकोर शेप में बना रहे हैं। आप चाहें तो इसे गोल शेप में भी बना सकते हैं, जैसा चाहें वैसा आप इस नाश्ते को शेप दे सकते हैं। तो ये देखिए, इसी तरह से सारा नाश्ता बनाकर हम तैयार कर लेते हैं। तो ये लीजिए, एक कप पोहे और दो कच्चे आलू से प्लेट भर के नाश्ता बनकर तैयार है। तो चलिए अब फटाफट से इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। तो तेल गरम होने के लिए हमने पहले ही रख दिया था। गरम तेल में नाश्ते को हम डाल देंगे और उसके बाद गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे और उलट पलट करते हुए बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक इन्हें हम सेक लेंगे। तो ये नाश्ता एक साथ ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि ये चिपक जाता है। तो ये देखिए कितने अच्छे से हमारा नाश्ता फूलने लगा है। तो बस इसी तरह से उलट पलट करते हुए दोनों साइड से इसे क्रिस्पी होने तक सेंक लेंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ते पे कलर आ चुका है। तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं और बाकी का जो नाश्ता है वो भी बिल्कुल इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो आवाज़ हम आपको सुना रहे हैं, ये देखिए बहुत ही ज़्यादा ये कुरकुरे बने हैं क्योंकि इन्हें हमने पोहे से बनाया है। तो बाकी का नाश्ता भी फ्राई कर लेते हैं। तो ये लीजिए सारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया। आप इसे सुबह ब्रेकफास्ट में या फिर शाम की चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और ये कितने क्रिस्पी बने हैं, इनकी आवाज़ भी हम आपको सुनाते हैं। ये देखिए, ठंडा होने पर भी ये नाश्ता ऐसा ही कुरकुरा बना रहता है। आप इसे सफ़र में भी ले जा सकते हैं, तोड़कर भी हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी, अंदर से उतना ही ये सॉफ्ट है।
बिना किसी तैयारी के सिर्फ पाँच मिनट में बनकर ये तैयार भी हो जाता है। तो कैसी लगी आपको आज की हमारी ये मज़ेदार से कुरकुरे चटपटे से नाश्ते की रेसिपी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.